नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम डिसकस करेंगे वाइबरेटिंग रीड टैकोमीटर के बारे में जो वाइबरेटिंग रीड टैकोमीटर है वो क्या होता है और यह कैसे काम करता है जैसा कि इसको नाम दिया गया है वाइबरेटिंग रीड त जाता है तागि ये लंबे टाइम तर्फ चल सके तो यह स्टील से बने होते हैं यह इनको होता है लेकिन इन की जो लेंथ होती है वह डिफरेंट लेंथ होती है अब देखिए सबसे पहले रिब्रेटिंग डिली टेकूमेटर को तो उसके इनर vibration होगी अब जब वो जो vibration है वो क्या है उसकी एक तरह की natural frequency है जब वो oscillate करेगा जब आपने दोबारा उसको continuously repeated external force नहीं दिया एक बार देखे उसको जो उसके oscillation हुई वो क्या होगी वो natural होगी यह आप कहा सकते हैं इसकी definition क्या बनेगी at which a system oscillates when not subjected to continuous or repeated external force यानि कि आप उसके बार बार external और repeated जो forces ना लगाएं एक बार टच करने के बाद टिक करने के बाद या किसी पर मारने के बाद जुसके oscillation होगी वो natural होगी तो यह हर एक metal की अलग-अलग होती है तो इस तरह से आपने जो steel की reads ली है इनको reads बोलते हैं तो यह क्या होती है अलग अलग length की होती है हलक-अलका फरक होता है इनमें तो सब की अलग-अलग natural frequency होगी और इनको natural frequency के according एक plate के ऊपर यह surface plate है इसके ऊपर इनको arrange कर दिया जाता है जैसे इसकी natural frequency 500 है इसकी 600, 700, 800, 900 है यहाँ पर 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 इस तरह से एक range के अंदर इनको line में इनको arrange कर दिया ज जाता है अब जो इनका other end है यानि कि यह वाला end है उपर वाला end है यह free होता है तो अब क्या होता है देखें अब कोई भी rotating चीज़ है माली जी कोई machine है उसके अंदर कोई shaft rotate कर रही है अब कोई भी जो rotation वाली चीज़ होती है अगर जो हम कहें कि जो इसकी vibration है जो body की पूरी वो interrelated होती है यानि कि यह जितनी तेज घुमेगा उतनी ही vibration इसके अंदर पैदा होगी इसी principle पर एक काम करता है आप क्या करेंगे जैसे माली जी यह machine है इस जो read को इसके उपर रख देंगे जब आप इसके उपर रखेंगे तो जो भी इसकी natural frequency से match करेगी जितनी भी speed तो व पहा होगा तो यह जो पूरा एक box होता है उसके साथ scale लगा होता है तो जब आप रखते हैं तो अपने आप अपने natural frequency के हिसाब से vibrate करती है और आपको reading दे देती है तो इसके अंदर देखिए जो vibration है इस read की आप directly measure कर सकते है जो speed है जो किसी भी जो machine की अब इसके अंदर द vibrating reads का use करते हैं according to natural frequency और इसके अंदर जो आपका box होता है उसको हम यह digital type भी होते हैं तो जिनको आप जमाले यह electronic जो आपके vibration analyzer से भी attach कर सकते हैं तो electronic vibration analyzer से attach करके भी आप क्या कर सकते हैं इसकी जो speed है उसको measure कर सकते हैं तो इस तरह से जो main जो basic principle है वो यही है vibrating read tachometer का तो thank video देखने के लिए और ज्यादा updated videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पे हमें subscribe कर सकते हैं thank you